Myself Varun Kumar, I am chemistry teacher. यह video एलेवेंथ क्लास के लिए है। चैप्टर नेम समावयवता और टॉपिक नेम है त्रिविम समावयवता। त्रिविम समावयवता अणुओं में उनके परमाणुओं या समूहों की आकाशीय व्यवस्था में भिन्नता होने के कारण उत्पन्न होती है। किसी भी अणु में परमाणुओं या समूहों की आकाशीय व्यवस्था उसका विन्यास कहलाती है। मतलब हम कह सकते हैं त्रिविम समावयवियों के अणुसूत्र यानी जो उनके आइसोमर होते हैं, उनके अणुसूत्र और, और संरचना सूत्र तो समान होते हैं, परंतु उनमें अणुओं या परमाणुओं की जो आकाशीय व्यवस्था होती है वो भिन्न भिन्न होती है। त्रिविम समावयवता दो प्रकार की होती है, ठीक है। त्रिविम जो समावयवता है वो आ, कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। एक कहलाती है ज्यामितीय समावयवता और दूसरी कहलाती है प्रकाशीय समावयवता, ठीक है। नेक्स्ट video में हम समझाएंगे कि ज्यामितीय समावयवता और प्रकाशिक समावयवता क्या होती है। क्लियर समझ में आ गया?